आजकल समाज में संसाधनों के अभाववस सरकारी नौक्रियों में च्रेयन से वंचित रह जाने की कहानिया खुब सुनी और सुनाई जाती हैं इन कहानियों को स्थन कर मेहनत का सीवा भी हद सो साहित होते रहते हैं कि बिना सहर में रहे और बिना किसी कोचिंग के वो अफसर नहीं बन सकते लेकिन इसी माहुल में सामने आती हैं कुछ ऐसी कहानिया जिसमें कुछ लोग बीना संसाधनों के ही अपने होसले की उडान से मंजिल तक का सफर तेह कर देते हैं गरामिन परिवस में पले बढ़े दिब्यांकिता के बेटे सत्यम ने न सरी बश्वन से अपने नौ सदस्यों के बड़े परिवारों की जिम्मेदारी उठाई बलकि मुबायल से प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर अपसर बन अपने छेतर के हजारों यूँआं की की गलियों से अपसर बन कर निकले बेटे ने अपने पिता को सबसे बड़ी पिढ़ना माना है ऐसी रही सत्यप्रकास की पारंभिक्षिक्षा सतना जीले के तीहाई बंहोरी गाउं की निवासी सत्यप्रकास की पिता ज्वाला परसास सुकला दिब्यांग है इसी कारण सत्य सिविल इंजिनियरिंग में इंदोर्स से डिप्लोमा किया जिसके बाद मास्टर इंवार्मेंट में पोस्ट क्रिजुशन किया जिसके बाद वो 2021 में आयोजित MPPSC के टेक्निकल गुरुप की प्रतियोगी परिक्षा का हिस्सा बने और उसमें एस जियो पद के लिए चैनित हुए जसके बाद अब जल संसादन विभाग में अपनी सेवाई देंगे सत्यम के पिता जवाला परशाद सुकला दिब्यांग है और माता स्यामा देवी ग्रहनी है वो दोनों चाहते थे कि उनका बेटा अधिकारी बने इसलिए आज जब संगर लब्द पर खुशी के आशों में बेटी के संगर्स को याद करने लगी अब वो दोनों खुश है कि उनका बेटा समाज और देश की सेवा में अपना योगदान देगा सत्यप्रकास की कंधे में छे बेहनों की जिम्मेदारियां हैं ऐसे में बेहनों की खुशी का ठीका नहीं नहीं है वो काफी खुश है सत्य प्रकास की बेहनों ने कहा कि हमारे पापा तो खुद लाठी और बैसाकी के सहारे से चलते थे लेकिन हमारा भाई अब समाज का सहारा बनेगा अब ही आपने परिक्षा अपनी कॉरिफाइगर के जो आपको प्लंप्ती मिली है इस पर आप क्या कहना चाहेंगे सबीको सुक्रिया कहूंगा मेरे गुरूओं को मेरे माता पीता को मेरे दोस्तों को और जो भी जिनको मैं ना आद पाऊ aosवी डंबाद क्यों की सफलता कैसे किन के लोगकों का हाथ भाए मैं दिया आज इस मुकाम तक हूँश हूँ तो इस तो मेरी बेहनों का हमेशा सही मेर उपर आसिरवाद रहा रहा बेटे की उपलबधी को शेके मैं यह कहना चाहँगा कि बालक ने हमारी इस्थित परिस्थिती को ध्यान में रखते हुए अपने फार्ज कर्थब्बों का निर्वाहन बरावर सही धांग से किया को बढ़े हैं तापन सहारा बही नी भाई कैसा अब कभी अथ का बाफ रहा हुए उनका सहारा बहने बस सब कहां चाहिती यह तो आज इस उपलबधी को लेकर आप कैसे देखती हैं समाज को लेकर अब आपका बीटा लोगों की मदद करेगा हाँ लोगों की मदद करे गरिजे मेरे पिता जी खुद तो लाठी का सहारा लेते थे पर अपने बेटे को आज लोगों का सहारा और हम लोगों का विशेश तोर पर कि अपने पीछे से हम लोगों को हमारे पिता और भाई दोनों बनके हम लोगों की मदद करें और सब की करें